नमस्कार साथियों, आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे ये ऐसे व्यक्ति के बारे में जो आप देखते हैं कि हमेशा अपने बयानों के कारण चर्चा में बना रहता है। इनकी जो बोलने की शैली है वो आप देखते हैं कि चर्चा हमेशा बटोरती रहती है। जी हाँ, हम raj thackeray की बात कर रहे हैं और आपके सामने उनकी पिक्चर भी दिख रही होगी, कुछ पिक्चर और आप लोग देख सकते हैं। ये raj thackeray का परिवार है, उनका बेटा है, उनकी बीवी है, उनकी बेटी है। आप देखेंगे इनके raj thackeray के चचेरे भाई हैं uddhav thackeray, आदित्य ठाकरे और इनकी uddhav thackeray की बीवी। और यहाँ आप देख रहे होंगे balasaheb thackeray और ये raj thackeray हैं। ये आप देख रहे होंगे uddhav thackeray, bal thackeray और raj thackeray. ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, पिक्चर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि देखिए शिवसेना का एक तरह से उत्तराधिकारी या balasaheb thackeray का उत्तराधिकारी raj thackeray को माना जा रहा था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि 2006 आते आते जो शिवसेना की बागडोर थी ये आप देखेंगे uddhav thackeray को दे दी जाती है और इसके बाद raj thackeray नाराज हो जाते हैं, अपने चाचा से गुस्सा हो जाते हैं और एक नई पार्टी का गठन कर लेते हैं। और एक बात आप लोगों के दिमाग में हमेशा बैठ जानी चाहिए कि हमारे देश के जो भी राजनीतिक परिवार रहे हैं, और देखिए हमेशा बाप के बाद राजनीतिक उत्तराधिकारी हो या आप देखिए उनका संपत्ति का उत्तराधिकारी होता है, वो हमेशा बेटा बेटी होते हैं, ना कि भाई और ना ही देखिए उनके भतीजे। ये आप लोगों को समझ लेना चाहिए। मुलायम सिंह यादव का परिवार देख लीजिए, राजनीतिक उत्तराधिकारी अखिलेश यादव हुए। आप देखिए शरद पवार का देख लीजिए, एक uddhav thackeray, balasaheb thackeray का देख लीजिए, लालू प्रसाद यादव का देख लीजिए, इंदिरा गांधी परिवार का देख लीजिए, नेहरू परिवार, इंदिरा गांधी परिवार, सोनिया परिवार, राहुल परिवार, समझ रहे हैं? तमाम इस तरह के उदाहरण आपको देश में देखने को मिल जाएंगे। और मुझे लगता है कि ये कड़वी सच्चाई मान लीजिए, आप कितना भी कुछ भी कर लीजिए लेकिन उनका स्थान नहीं ले पाते हैं। और स्क्रीन पर आप देख रहे हैं हंसते हुए हमेशा रहते हैं raj thackeray. इनके वास्तविक नाम की बात करें तो राज श्रीकांत ठाकरे इनका नाम है और स्वराज श्रीकांत ठाकरे इनका उपनाम है और raj thackeray के नाम से इन प्रसिद्ध हैं। और इनके जन्म की बात करें तो 14 जून 1968 में इनका जन्म हुआ था। कहाँ? मुंबई, महाराष्ट्र में। आप एक बार महाराष्ट्र को देख लीजिए। देखिए आपके सामने भारत का map दिख रहा होगा, इसमें महाराष्ट्र दिख रहा होगा। महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और अभी आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा सीटें 288 हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। तो इन्हीं से यहीं से इनका संबंध है। इनके पिता की बात करें तो श्रीकांत ठाकरे इनके पिता का नाम, माता का नाम कुंडा ठाकरे और पत्नी की बात करें तो शर्मिला ठाकरे इनकी पत्नी का नाम है और बेटा amit thackeray है और उर्वशी ठाकरे इनकी बेटी का नाम है। चाचा की बात करें तो balasaheb thackeray, bal thackeray के नाम से इन्हें प्रसिद्धि मिली थी। चचेरे भाई uddhav thackeray, आप सभी जानते हैं uddhav thackeray को भी। अगर इनकी शिक्षा की बात करें तो बाल मोहन विद्या मंदिर स्कूल दादर मुंबई से इन्होंने शुरुआती अपनी शिक्षा ली। उसके बाद कॉलेज की अगली पढ़ाई आगे sir Jamsetji Jeejeebhoy school of art Mumbai विश्वविद्यालय से इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की। और भारतीय राजनेता हैं और चित्रकार हैं। और आप देखिए जो बाला साहब में क्वालिटी थी, जो बोलने की उनकी क्वालिटी थी, वो काफ़ी हद तक आप देखिए raj thackeray में देखी जाती थी। एक कट्टरवादी हिंदुत्ववादी नेता माना जाता, लेकिन आप देखिए कि उन्हें उनका उत्तराधिकारी नहीं बनाया गया। कहते हैं ना कि वो भूत मोहिब, समझ रहे हैं आप लोग। इनकी राजनीतिक पार्टी की बात करें तो महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना इनकी नई पार्टी है, पहले ये शिवसेना में भी बने रहे। अगर हम लोग raj thackeray की राजनीतिक यात्रा की बात करें तो raj thackeray जनवरी 2006 तक अपने चाचा balasaheb thackeray की पार्टी शिवसेना में थे। फिर 9 मार्च 2006 को वो मुंबई में raj thackeray ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का नामक एक नई पार्टी का गठन किया। और अस्तित्व में आने के बाद आप देखेंगे कि सन 2009 में पहली बार विधानसभा चुनाव में ये उतरे और 288 में से 13 सीटों पर इन्होंने कब्जा भी जमाया था। बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा था एक तरह से। जबकि 2014 के विधानसभा चुनाव में वह महज एक सीट पर सिमट गई। उसके बाद आप देखेंगे इसके बाद पार्टी लोकसभा चुनाव में खाता भी नहीं खोल पाई और 2017 में हुए बीएमसी चुनाव में मनसे को कोई फायदा नहीं मिला। फिर आप देखेंगे 2019 में आपका विधानसभा चुनाव हुआ, उसमें भी महज एक सीट इन्होंने जीती थी और इन विवादों से भी इनका काफी गहरा नाता है। 2018 के 8 की शुरुआत में raj thackeray ने उत्तर भारतीयों, खासकर उत्तर प्रदेश और बिहार के खिलाफ महाराष्ट्र में हिंसक आंदोलन का नेतृत्व भी किया था। और इनके टारगेट पर हमेशा आप देखेंगे उत्तर भारतीय और बिहारी लोग काफी रहते हैं। उनकी पार्टी ने शिवसेना के साथ मिलकर ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटरों का विरोध किया और जिसका कारण ऑस्ट्रेलिया में भारतीय छात्रों पर हमला था। सितंबर 2008 में मनसे कार्यकर्ताओं ने अंग्रेजी व हिंदी साइन बोर्डों को काला करना शुरू कर दिया था ताकि उस पर मराठी भाषा में लिखा जाए। वर्ष 2008 में raj thackeray ने सार्वजनिक मंच पर जया बच्चन की सभी फिल्मों पर प्रतिबंध लगाने की धमकी दी थी और जब तक जया माफी नहीं मांग लेती, जया ने कहा था कि हम यूपी के लोग हैं और इसलिए हम हिंदी बोलेंगे, मराठी नहीं। और जिसके बाद raj thackeray ने इसका विरोध किया था और जिसके चलते मनसे कार्यकर्ताओं ने सिनेमाघरों पर हमला करना शुरू कर दिया था, जिसके बाद अमिताभ बच्चन ने जया बच्चन की तरफ से माफी भी मांगी हुई थी।
फिर आप देखेंगे 2 अक्टूबर 2009 की बात है, मनसे के कार्यकर्ताओं के ने फिल्म वेक अप सिड की स्क्रीनिंग को लेकर पुणे और मुंबई सिनेमाघरों में काफी बाधा डाली। फिल्म बॉम्बे को कई जगहों पर मुंबई शब्द से संबोधित किया गया था। तो इनसे जुड़े हुए कई विवाद भी हैं और आगे की राजनीतिक यात्रा यानी कि क्या होती है, किस तरह से प्रदर्शन कर पाते हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ठीक है, चलिए और किसी के बारे में बात जाननी है तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात करते रहते हैं। आप लोग फिलहाल एंजॉय करते रहिए, देश के राजनेताओं के बारे में जानते रहिए।